नमस्कार मित्रो, आज मैं मौटापा बढ़ाने के लिए आएरुवेद की 4 बताने जा रहा हूं क्योंकि कुछ भाई भेन हमारे कहते हैं कि हमारा मौटापा बढ़ता नहीं है हमारा बेट इनकरीण नहीं होता, तो क्या करें हम आयरवेद में कुछ ऐसी रामबाडवस्ती हैं जिनका यदि हम 7 करते हैं तो हमारा बेट नॉर्मल हो जाता है अगर अंडर बेट है तो नॉर्मल होगा निशित तो क्या करना है अशुगंदा सतावर सफेद मुफली इन तीनों में से जो भी हमें उपयोग लगे उसका 7 करें और अगर एक भी आप उपयोग करेंगे अशुगंदा का चूड या सतावर का तो वो हमारे मोटापे को काफी तेजी से बढ़ाता है जो अंटर बेट है उनका बेट नॉर्मल हो जाता है तो क्यासे इनका 7 करना है आप एक चम्मच इनका पाउडर ले लें चाया तो अशु पाए बताता हूँ अभी जैसे गर्मियों का फीजन है तो दूद के साथ हम अपना आम का 7 करें जब हम दूद के साथ में आम का जूस बना के पीते हैं या अलग से खाके और दूद पी लेते हैं तो भी हमारा मॉटापा वरता है तीसरा पाए दूद के साथ के ला का 7 करें लेकिन किस प्रकार करना है दूद के साथ केला का 7 पहले हम केला खाएं और आदे घंटे बाद या 20 मिनट बाद हम दूद का 7 करें तो देखेंगे इसे भी हमारा मोटापा वरता है चौत्वा पाय मखाने खजूर यह दो चीरिया सी हैं जिनको हम दूदमावाल के अधी 7 करते ह हैं तो भी हमारा मोटापा वढ़ता है तो जो अंडरवेट हैं वह इंची जो का 7 करें निशित हमारा बेट नॉर्मल होगा और हमारी पाचन के लिए अच्छी होगी जिनका खाना नहीं पच्छता है तो जब वह अश्यकंदा का पाड़र का 7 करेंगे सतावर का 7 करेंगे त तो आज मैंने मोटापा बढ़ाने के लिए योगा अभ्याफ भी आपको बताने वाला था लेकिन वीडियो लंबी हो जाएगी तो आप मेरे योगा के जो अभ्याफ हैं उनको मेरे यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं योगाचार आर्जयों राणा के नम से तो वहां मो ोग को बन almost all बनisure कर दो कर दो दो किने नम से hmm अजए डो आप मोगास नम से झा सकते हैं योटाह इंज बंटर के जाना कड बन ख़ाओ Zar flor